जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, आज संडे है और आज हम लोग सोचे थे कि बाहर जाके लंच करेंगे दो बजे, लेकिन दिन के एक बजे मुझे इस chocolatecake का ऑर्डर आया और कस्टमर को छः बजे चाहिए था। अगर हम लंच के लिए पहले निकल जाते हैं, आके बनाते हैं तो केक सेट नहीं हो पाएगा, इसलिए मैंने फटाफट स्पंज बनाया और फिर उसको आइसिंग किया और सेट होने के लिए रख दिया। बाकी का जो पार्ट था उसका गार्निशिंग का पार्ट, वो वहाँ से आने के बाद मैंने थोड़ा रेस्ट किया और उसके बाद बना के छः बजे तक कस्टमर को दे दिया था और केक भी प्रॉपरली सेट हो गया था। ज़्यादातर क्या होता है ना, जब कस्टमर हमें ऑर्डर देते हैं तो वो नॉर्मली बोल देते हैं कि हमें एक chocolatecake चाहिए। कौन सी chocolatecake चाहिए, फ्लेवर chocolatecake में बहुत सारा है, उनको पर्टिकुलरली क्या चाहिए वो बताते नहीं हैं। तो अगर आप अपने से पूछ लो तो बढ़िया रहता है, अगर ना पूछो तो कभी-कभी क्या होता है ना, हम अंदर का chocolatecake बना लेते हैं और आउटर में अगर वाइट क्रीम के साथ फ्लावर वगैरह बना देते हैं और कस्टमर कभी-कभी बोलते हैं कि हमें ऐसा नहीं चाहिए था। तो आपको पर्टिकुलरली कस्टमर को पूछना पड़ेगा कि आपको ट्रफल क्रीम के साथ चाहिए, चॉकलेट क्रीम के साथ चाहिए, वाइट क्रीम के साथ चाहिए या ऊपर ट्रफल डाला हुआ चाहिए। इस तरह से आपको पर्टिकुलरली पूछना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैंने स्पंज को कुकर में बेक कर लिया और जब तक वो बेक हो रहा था उसी समय मैंने क्रीम को बीट कर लिया, सिरप बना लिया, चॉकलेट का जो ट्रफल है वो बना के मैं रखती हूँ गनाश को, फिर उसमें थोड़ा सा दूध डाल के उसको भी मेल्ट कर लिया। सब कुछ काम, पाइपिंग बैग वगैरह, पाइपिंग में क्रीम भरना, ये सब काम कर लिया था। जैसे ही स्पंज बेक हो गया मैंने उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया और पंखे के नीचे उसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। फिर मैंने स्पंज को सो किया, उसके ऊपर क्रीम स्प्रेड किया, उसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट गनाश डाला, उसको स्प्रेड किया और फिर चॉकलेट के छोटे-छोटे टुकड़े नाइफ में कट करके मैंने डाल ले। फिर उसके बाद पूरे केक को कवर कर लिया। कवर करके फिर मैंने इसके ऊपर ये जो पाइपिंग बैग में ट्रफल डाला था उससे इस तरह का ड्रिपिंग इफेक्ट दे दिया। बाकी का जो ट्रफल बचा फिर मैंने इसको बीच में डाल दिया और एक छोटे से स्पैचुला से इसको इस तरह से डिज़ाइन कर लिया। अगर आप भी सूरत सिटी में रहते हो और मेरे किचन से केक पेस्ट्री ब्राउनी के साथ-साथ मिठाइयाँ, snacks, food, veg non veg कुछ भी ऑर्डर करना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर है, आप कॉल करके डिटेल्स पता कर लें। इसके अलावा भुवनेश्वर के एम्स हॉस्पिटल के पास मैं अपना 40 क्लासेस प्रोवाइड करती हूँ, जिनको वो क्लास ज्वाइन करना है स्क्रीन के ऊपर नंबर है, वो कॉल करके डिटेल्स पता कर लें।
मेरे क्लास में मैं पर्टिकुलरली टिफ़िन सर्विस के लिए भी क्लास देती हूँ। उड़ीसा का जैसे छेना के ऊपर बहुत सारे सूट हैं, छेना गजा, रसगुल्ला, छेना पोड़ो, रसमलाई, ये सब मैं सिखाती हूँ। काजू के ऊपर भी मिठाइयाँ सिखाती हूँ, शुगर फ्री सिखाती हूँ, ड्राई केक्स, प्लम केक्स सिखाती हूँ, फॉन्डेंट क्लास सिखाती हूँ, बेसिक क्लास सिखाती हूँ, पिज़्ज़ा बर्गर सिखाती हूँ, बिरयानी सिखाती हूँ, जिसको जैसे चाहिए वैसे ही सिखाती हूँ। अब मैंने एक ओरियो बिस्किट के ऊपर चॉकलेट लगा के इस तरह से इसको सेट होने के लिए रख दिया। अब इसके ऊपर मैंने इस तरह से गार्निशिंग सारे लगाए। सारे गार्निशिंग को मैंने एक छोटे-छोटे टूथपिक से ऐसे ही फिक्स कर दिया था और जो ओरियो बिस्किट है उसके ऊपर गोल्डन डस्ट लगा दिया था, चॉकलेट के ऊपर चॉकलेट के ऊपर भी लगा दिया था और ये जो रोल लाई थी उसके ऊपर मैंने कुछ नहीं लगाया था। इसके साथ साथ जिन लोगों को केक पेस्ट्री बनाना आता है, जिन्होंने ऑनलाइन क्लास लिया हुआ है लेकिन वो अच्छे से बना के सेल नहीं कर पाते हैं, उनको प्रैक्टिस चाहिए, तो फिर वो प्रैक्टिस के लिए भी मेरे क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे भेज नॉन वेज सारे आइटम्स सिखाए जाते हैं। जिनको ज्वाइन करना है नंबर स्क्रीन के ऊपर है, आप कॉल करके डिटेल्स पता कर लें। इस केक को मैं यहाँ तक ही बनाई थी, फिर मुझे एक कॉल आया, एक केक का ऑर्डर मिला जो कि एक छोटे न्यू बॉर्न बेबी का welcome cake था, जिसको मुझे बना के रात के आठ बजे तक देना था और अभी तक फाइव थर्टी हो रहा था। तो फटाफट से मैंने इसको ख़त्म किया, फ्रिज में इसको रख दिया और फिर उसका स्पंज बनाया। वो जो केक है मैं उसको कल आपको वीडियो डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा। जब तक मैं दूसरा पाइनएप्पल केक बना रही थी, फिर एक कस्टमर का कॉल आता है, तो वो बोलती हैं क्या आप मेरे लिए मैंगो आइसक्रीम एक लीटर बना देंगी? मैं बोली ठीक है बना दूंगी। बोले कब तक मिलेगा? मैं बोली कल आपको मिल जाएगा। फिर वो ब्राउनी के लिए भी पूछी, लेकिन ब्राउनी मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मैंने मना किया। तो फिर अगले दिन उनको मैंगो आइसक्रीम चाहिए था, तो ये केक को ख़त्म करने के बाद मेरे घर में गेस्ट आए थे, मैंने खाना पीना बनाया, खा पिया पिया, थोड़ा सा मैं वॉकिंग करके नीचे घूम के आई, फिर उसके बाद मैंने आइसक्रीम बनाया। आइसक्रीम बनाने के बाद फिर मेरे पास एक स्पंज पड़ा था, मुझे लगा क्रीम भी बचा हुआ है, इसको मैं एक केक बना लेती हूँ, घर में यूज हो जाएगा। फिर उस टाइम रात के डेढ़ बज रहे थे और मैं बहुत थक गई थी। फिर मैंने सोचा कि इसको और एसेंस वगैरह नहीं डालती हूँ, क्योंकि स्पंज में मैंने इमल्सन डाला हुआ था, तो पानी से सोख करके मैंने केक को इस तरह से बना दिया। अगले दिन मैंने इसको डेढ़ सौ रुपये में ग्रुप में रख दिया था। ये पाँच सौ छः सौ ग्राम का था। फिर जिन्होंने लेने के लिए कॉल किया उनको मैंने बताया कि ये दो दिन पहले का फ्रिज में रखा हुआ क्रीम था, उसी से बनाई हूँ, अगर आपको ख़राब लगता है तो आप पैसे रिटर्न ले लीजिए। उन्होंने बोला।